नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे RRB NTPC परीक्षा की। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट्स आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलते रहें। दोस्तों, जो नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला है उसे रिवाइज़ कर दिया गया है। दोस्तों, ये फार्मूले इस तरीके के होते हैं कि नॉर्मली समझ में भी नहीं आ पाते हैं अभ्यर्थी की कि आखिर ये फार्मूला कहना क्या चाहता है। तो मैं आपको बिल्कुल साधारण भाषा में समझाने वाला हूँ। दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन जब भी होता है तो उसमें ये देखा जाता है कि आप बाकी लोगों की तुलना में कैसा प्रदर्शन कर रहे हैं, खासकर अपनी शिफ्ट में। इसमें ये देखा गया है दोस्तों कि ऐसे अभ्यर्थियों को फ़ायदा हो जाता है जिनका शिफ्ट जो है, पेपर की शिफ्ट हार्ड बनती है, और जिनकी सरल शिफ्ट होती है उन्हें इतना बेनिफिट नहीं हो पाता है। अब कौन सा शिफ्ट हार्ड है या फिर कौन से जीके क्वेश्चन हार्ड हैं या सरल हैं, ये कौन डिसाइड करने वाला है? तो दोस्तों, प्रश्नों पर एवरेज परफॉर्मेंस देखी जाती है। मान लीजिए कोई ऐसा प्रश्न है, चाहे कितना भी कठिन हो, आपको आता है तो आपके लिए तो सरल हो गया, मगर दोस्तों देखा जाता है कि स्टूडेंट की क्या परफॉर्मेंस रही। मान लीजिए हंड्रेड लोग हैं और उस प्रश्न को कितने लोग अटैम्प्ट कर पाए, कितने लोगों ने उसका सही आंसर दिया। मान लीजिए सौ में से कोई ऐसा प्रश्न आ गया जिसकी सिर्फ पाँच ही लोग उसका सही आंसर दे पाए, तो नॉर्मलाइजेशन में उस, उस शिफ्ट को फ़ायदा मिल सकता है। और कई बार ऐसा होता है कि कुछ क्वेश्चन इतने आसान आ जाते हैं कि सौ में से पचानवे लोग उसका सही आंसर दे दिए, तो यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा नहीं मिल पाता है। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों, यदि क्वेश्चन हार्ड हैं तो आप बिना फालतू का अटेम्प्ट ना करें, मगर इतना भी ध्यान रखना है कि जो ईजी टू मॉडरेट वाले क्वेश्चन हैं वो आपके गलत भी ना हो, क्योंकि हार्ड वाले को तो लीड मिल जाएगी, जिसके में क्वेश्चन हार्ड आया है उसे लीड मिल जाएगी, नॉर्मलाइजेशन में उसके नंबर बढ़ जाएंगे। मगर यदि आपका पेपर ही ऑलरेडी ईजी टू मॉडरेट वाली कैटेगरी में है और आपके नंबर कम स्कोर होते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ज़्यादा हार्ड जो हों उन्हें आप छोड़ भी सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इतने ही अटैम्प्ट करने हैं। कोशिश ये रही है कि आपकी एक्यूरेसी बनी रहे, जितने भी क्वेश्चन आप अटैम्प्ट करें एक्यूरेसी बने रहना चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना है कि ईजी टू मॉडरेट वाले क्वेश्चन आपके गलत ना हो। दोस्तों, आप लोगों को जो नए अभ्यर्थी हैं उनके लिए मैं सूचना दे देता हूं कि हमने सामान्य ज्ञान के मॉक टेस्ट करवाए थे, जिसमें ईजी टू मॉडरेट और ऐसे प्रश्न जो कि अलग-अलग परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं उनका एक कॉम्बिनेशन तैयार किया था। तो आपको सब्जेक्ट वाइज जो पीडीएफ हैं वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, हिस्ट्री, Geography, पॉलिटी। और आपको पता है कि आरआरबी की परीक्षा में, RRB NTPC में जीएस का बाकी सब्जेक्टों से रोल ज़्यादा है, तो इसलिए इस समय पर आप जो भी लोग रिवीजन कर रहे होंगे उनके लिए ये सारे पीडीएफ यूज़फुल हो सकते हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और यदि आप किसी परीक्षा से संबंधित कैरियर गाइडेंस चाहते हो तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जान सकते हैं कि आप मुझसे फ़ोन पे कैसे बात करें। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।